तो दोस्तों आज ना बहुत सीरियस टॉपिक है कि 2024 में अगर आप अपने YouTube channel का नाम रखते हैं तो किन बातों का ध्यान रखेंगे। कुछ तीन मेजर पॉइंट्स हैं, साथ में एक हमारे साथ सर आएंगे जिनके साथ ये प्रैक्टिकल हुआ और वो डिटेल में आपको बताएंगे। सबसे पहले मैं चाहूंगा सर आ ही जाएं एक बार, सर आ जाइए क्योंकि आपकी उपस्थिति बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि तभी लोगों को ये चैनल समझ आएगा। सर का एक चैनल है भैया, वो नाम नहीं बताऊंगा अभी क्योंकि बता दूंगा तो वो हो जाएगा।
जी thank you sir.
और सर को आप अपने हमारी लाइक पुरानी वीडियो में भी देखा है। अ, सबसे पहले thank you so much sir कि आप अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे अपने चैनल के बारे में।
Ji thank you sir.
पांच लाख से ज्यादा सब्सक्राइबर हैं, बताऊंगा नाम बाद में। सबसे पहले सर नाम जब ध्यान रखना होता है तो किन बातों का ध्यान रखें। जैसे सबसे पहला है सर डोमेन।
डोमेन जी।
अगर आप अपना, अगर आप अपना नाम डोमेन जब ढूंढ रहे हैं, मान लीजिए एक्स वाई जेड, जैसे मेरा नाम We Make Creators है, तो मैंने सबसे पहले क्या लेना है, We Make Creators सर बता दीजिए जरा, डॉट कॉम और डॉट इन, ये दो चीजें हैं।
डोमेन इन जो
वैसे dot A I, dot club बहुत सारे आपको मिल जाएंगे।
जो मुख्य होते हैं डॉट कॉम डॉट इन ही होते हैं।
हाँ, डॉट कॉम और डॉट इन हमेशा आप लेंगे। ये दो बहुत चीजें हैं जो कि मुझे लगता है मोर देन इनफ है, इसके अलावा आपको लेने की जरूरत नहीं है।
हाँ। और मुझे लगता है कि डॉट कॉम वाला और डॉट इन ही ज़्यादा महंगे भी इंडिया में होते हैं। डोमेन मतलब जो भी चार्ज उनके होते हैं।
हाँ, महंगा इन द सेंस की जो भी इसकी, हाँ, जो भी इसकी लाइक, प्राइस है, ये आपको हर साल रिन्यूअल कराना पड़ेगा।
हम्म।
तो देखिए हजार के आसपास आता है और
हज़ार के आसपास ही आता है जो भी। स्टार्टिंग में तो कम उनचास या डेढ़ सौ में मिल जाता है।
तो उस टाइम दो साल के लिए आपको लेना पड़ता है जनरली, तभी आप लाइक मिनिमम ले पाएंगे।
हाँ शुरू शुरू में।
अगर आप गोडैडी से लेंगे तो लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी डाल देंगे, आप वहां जाके सर्च कर लेना, जो भी आप नाम रखना चाहते हो मैं लिंक डाल दूंगा नीचे, सर्च कर लेना।
हाँ वही।
बट सर जी
हम्म, और सर ये जो है मैं जो बता रहा हूँ पुराना जैसे कि मैं जब लिया था अठारह उन्नीस तब की बात है हो सकता है अपडेट हुआ हो कुछ चीज़ें कि क्या कहते हैं।
हाँ, वो डिपेंड्स ऑन प्राइस, वो आप सर्च कर लेंगे।
हम्म।
तो ये दो डोमेन रखेंगे और साल दर साल आपको क्या करना होगा, रिन्यूअल। ऑलमोस्ट इसका प्राइस वेरिएंट करता है हजार रुपए से लेके सात सौ रुपए तक, तो आप इस तरीके से रिन्यूअल करेंगे। सर आगे जो एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है वो दूसरा है हमारा, अगला जो मेजर पॉइंट आता है वो ट्रेडमार्क। यहां सर के चैनल को खोलने की जरूरत है। एक बार सर का Youtube Channel खोलते हैं और सर का ये चैनल है पीवीआर स्टडी, नाम से ही लग गया होगा पीवीआर, तो आपको कुछ फील आ रहा होगा कहीं ना कहीं चीजों का, राइट।
लोगों का इंटेंशन कहीं और जा रहा होगा जबकि बिल्कुल गलत है।
अच्छा, तो बताइए सर ऐसा नाम आपने क्यों रखा, क्योंकि कहीं ना कहीं ये पीवीआर एक ऐसा है जो मल्टीप्लेक्स वालों का है और उनके दिमाग में वो चीज आ रही होगी। आपको क्या प्रॉब्लम आई वो एक्सपीरियंस शेयर करिए।
सर पहले मेरी ऑफलाइन कोचिंग चलती थी जो मैंने विद्या करियर क्लासेज नाम से रखा था और मेरा इंटेंशन स्टार्टिंग से था माँ बाप के नाम को रोशन करना जैसे लोगों का होता है जो एक ढंग फैमिली से होते मतलब अच्छे फैमिली से।
ठीक है, हम्म जी
तो मेरा उद्देश्य वही था तो इसलिए पहले मैंने मम्मी जी के नाम पे विद्या करियर क्लासेज ऑफलाइन कोचिंग का नाम रखा।
ठीक है,
तो मुझे रजिस्ट्रेशन वगैरह का कोई सिस्टम तो मालूम था नहीं।
हाँ जी सर,
तो हमारे पड़ोस में एक हमसे काफ़ी हर चीज़ में आगे टीचर उन्होंने उसी नाम से अपना कोचिंग खोल लिया ऑफलाइन। तो मुझे लगा था हाँ मतलब विद्या करियर क्लास के नाम से और मेरा कोई बहुत ज़्यादा फ़ेमस था नहीं तो हो सकता है उन्हें पता भी नहीं रहा हो कि मेरा है यहाँ ठीक है?
आप ही के नाम से? अच्छा अच्छा।
इतना भी हो सकता है क्योंकि मैं उनके सामने कुछ भी नहीं था। तो मुझे लगा यार मैंने रजिस्ट्रेशन तो किया नहीं और मैं इनसे काफ़ी पीछे भी हूँ इनसे भिड़ने से कोई मतलब नहीं मैं नाम अपना चेंज कर लेता हूँ।
<laughs>
तो मेरे दिमाग में आया कि हाँ तब मैं यूट्यूब पे भी आ चुका था धीरे धीरे कहानी उसकी लंबी है मैं पिछले वीडियो में शायद बता चुका हूँ।
जी।
तो मेरे दिमाग में आया नाम तो मेरा जो है माता पिता के आसपास ही घूमना चाहिए और फिर मैंने एक एक लेटर यूज़ किया। पी से जैसे मेरे पिताजी का नाम है श्री पृथ्वीपाल यादव और बी से मेरे मम्मी जी का नाम है मिसेज विद्या देवी, आर से मेरा नाम राजकुमार।
हम्म। समझ गया। हम्म।
तो मैंने सोचा कि तीनों नाम से मैं एक एक लेटर लेता हूँ। तो मैंने पी से जो है पिताजी से नाम ले लिया और बी से मम्मी जी का नाम और आर से मेरा नाम, मैंने इसलिए रख दिया पी वी आर.
हम्म। समझ गया।
और कहीं मेरा इंटेंशन पीवीआर सिनेमा को लेके बिल्कुल भी नहीं था।
और पूरा नाम भी आपका पीवीआर स्टडी है।
हाँ, उसके बाद मेरा स्टडी पर्पज था तो मैंने स्टडी लगा दिया।
हम्म। हम्म।
और ये चूंकि इलाहाबाद काफ़ी फेमस हुआ करता था, अभी भी है, क्योंकि ये सिटी नहीं था, यूनिवर्सिटी भी है, हाई कोर्ट भी है, बहुत कुछ है।
हम्म।
तो मैंने ये किया कि इलाहाबाद जो है स्टूडेंट का गढ़ भी रहा है, ज़्यादा बच्चे मानते भी हैं, तो मैंने नाम में सिटी का नाम भी रख दिया क्योंकि मैं वहीं से पढ़ाता भी हूँ, तो इसलिए ये पूरा नाम बना। फिर यूट्यूब ने इसको वेरीफाई भी कर दिया, टिक भी हो गया।
समझ गया। करेक्ट है, क्योंकि एक लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हो गए तो वेरीफाइड हो गया।
हाँ हाँ कुछ हाँ हाँ
अब इस नाम से यूट्यूब पे कोई नहीं ले सकता, पीवीआर स्टडी इलाहाबाद के नाम से नहीं ले पाएगा।
हाँ ये वेरीफाइड कर लिया।
एक बात और ध्यान रखिएगा, अगर सर आगे चल के इलाहाबाद हटाते हैं तो फिर से ये वेरिफिकेशन टिक हट जाएगा, फिर से सर को री अप्लाई करना पड़ेगा और 24 घंटे के अंदर किसी ने अगर पीवीआर स्टडी नहीं लिया है तो वेरीफाइड टिक आ जाएगा।
जी। हाँ फिर हो जाता है। जी जी। कोई ऐसा चैनल है नहीं और मेरा सेकंड चैनल एक लाख पहुंचने वाला है, उसको मैं पीवीआर स्टडी नाम से वेरीफाई कराऊंगा, आगे पीछे कुछ नहीं लगाऊंगा। <laughs> तो वो भी कोई नहीं ले पाएगा।
<laughs> सर एक बिंदास आदमी है, मैं आपके सच बताऊं मजा आ गया इनसे मिलके।
हम्म
अब समझने वाली बात यह है कि दो चीज सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला, जब आपके दिमाग में सर नाम आए तो डोमेन सर्च करिए उसका अवेलेबल है कि नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। जी हाँ, आपको आजकल जो टाइम है, पहले तो मुझे कुछ नहीं पता था, अब सर जैसे गुरु मेरे पास नहीं थे, ये तो एजुकान में 2019 में मिल गए, तो काफ़ी कुछ सीखने को मिला।
हम्म।
तो वहीं से मैंने सीखा सर से कि मतलब कुछ ऐसी चीज़ें जिन्हें पहले आपको उन्हें एक प्रकार से रजिस्टर करके रखना होगा, नहीं तो अगर दूसरा कोई ले लिया तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। जैसे आपका डोमेन हो गया, यूट्यूब पे आपका हैशटैग हो गया, अब नाम आता है, अगर आपने उसको नहीं लिया, आपकी ईमेल हो गई चैनल के नाम से संबंधित, हाँ हाँ, और आपके सोशल मीडिया की जो हैंडल हो गई, अगर आपने अपने उस नाम से नहीं रखा, कोई और रख लिया, तो फिर आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है।
हम्म। हाँ, जो आपका हैंडल है उसका सर जिक्र कर रहे हैं। हम्म। हम्म। हाँ, मतलब जो भी वो हैंडल यूज करेगा रिडायरेक्ट वहां पे हो जाएगा।
हम्म और हाँ, मैं आज पूरे दावे के साथ कह सकता हूँ, किसी भी सोशल मीडिया साइट पे हमारा जो भी नाम है, पहले तो यूनिक है, जल्दी मिलेगा ही नहीं, अगर मिलेगा भी वो भी मेरे स्टूडेंट होंगे जो कोई रखा होगा कुछ भी, और अगर होगा भी तो उनके सब्सक्राइबर या फॉलोअर काफ़ी गुना नीचे होंगे, उससे कोई मतलब नहीं।
<laughs> हाँ, मतलब वो रखने ही नहीं चाहिए अगर आपको अपनी सोल एंटिटी बनानी है।
हाँ। और सर बिल्कुल यूनिक नाम है ये।
बट जैसे पीवीआर वालों के साथ आपका एक क्लैश हो गया, जब आपने इसका रजिस्ट्रेशन अब ट्रेडमार्क, अब जो आप ट्रेडमार्क के लिए अप्लाई किया तो ये कौन से सेक्शन में आता है?
जी। हम्म।
नाइन में, छत्तीस में?
सर इसमें मैंने तीन कैटेगरी अभी दो अप्लाई किया है, तीन मैं करने वाला था, तो मुझे तीनों का क्लियर नहीं, बट जिनका बता रहा हूँ, जैसे 41 में आपका जैसे एजुकेशनल चैनल आ गया, ऑफलाइन कोचिंग क्लासें हो गई, ये सब हो गया।
हम्म। ठीक है, ठीक है।
इसमें जैसे आप कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं, कॉपी हो गया, पेन हो गया, एज ए मतलब स्टडी मटेरियल से संबंधित कुछ भी आप सेल करते हैं ऑफलाइन ऑनलाइन, तो वो आपका फोर्टी वन के अंदर आ गया, जहाँ तक मुझे पता है। थोड़ा गलत सही जो भी होगा आप लोग समझ लीजिएगा।
हम्म।
और थर्टी फाइव के अंतर्गत आपका एप्लीकेशन आता है। जैसे आपने अपना जो ऐप डाल रखा है प्ले स्टोर पे, किसी भी मतलब ऐप स्टोर पे, अगर आप एप्लीकेशन भी अपना रजिस्टर करना चाहते हैं, कोई उस नाम से ना कर पाए या ना इन फ्यूचर यूज़ कर पाए, तो वो एप्लीकेशन का थर्टी फाइव में होता है। और क्लास नाइन में भी कुछ होता है, वो मुझे क्लियर नहीं, मुझे लगता है जो भी कुछ और क्षेत्र है, बट तीन मुझे अब तक जो उन्होंने बताया जहाँ मैंने करवाया है, नाम नहीं बताऊंगा, तो ऐसा मुझे पता चला, मैंने दो में करा रखा है।
तो आपका एक यहाँ पे क्लॉज क्या आ गया कि
सर इसमें ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्शन आया है कि जो कि पीवीआर वालों ने नहीं किया, गवर्नमेंट की एक पॉलिसी होती है, एक सिस्टम होता है, जैसे कोई गवर्नमेंट के अंतर्गत कुछ भी रजिस्टर करता है तो गवर्नमेंट की जिम्मेदारी होती है उसकी सुरक्षा करना, क्योंकि वो पैसा लेती है कि भाई आपके नाम को कॉपी नहीं होने देंगे।
हम्म। हम्म।
तो गवर्नमेंट के जो ये हियरिंग ऑफिसर होते हैं, जो भी अधिकारी होते हैं, हाँ पब्लिक डोमेन में डालते हैं, उसके बाद वो मैच करवाते हैं कि क्या इस नाम से मिलता जुलता है कुछ भी और कोई ब्रांड ऑलरेडी एग्जिट करता है या नहीं है।
उसको पब्लिक डोमेन में डाल देते हैं। हम्म।
तो पीवीआर नाम से आजकल जो प्रेजेंट टाइम में हंड्रेड उनके ब्रांड रजिस्टर है, मैंने देखा है, सौ सौ प्लस। और एक चीज़ और जानकारी होना चाहिए कि कलर तक रजिस्टर होता है, फॉन्ट तक रजिस्टर होता है, किस कलर में आपने किस शेप में लिख रखा है वो भी रजिस्टर होता है।
हम्म। तो यूजुअली लोग ज्यादातर ब्लैक एंड व्हाइट जानबूझ के कराते हैं।
हाँ हाँ, ब्लैक एंड व्हाइट और जो ये पीला व्हाइट मैंने किया, मेरा कलर भी मैच कर रहा है, ठीक है।
<laughs> हाँ। अच्छा।
<laughs> तो और हाँ, फॉन्ट मैंने अलग रखा है, उनका फॉन्ट आप देखेंगे तो बिल्कुल अलग है। मैं हाँ एक चीज़ और मैं बताऊं, अगर पीवीआर वाले भी कोई देख रहे हैं इसको, तो मैंने उनके बारे में सोचा भी नहीं था कि हाँ ऐसा कुछ है इस दुनिया में, ठीक है, क्योंकि मैं मूवी आज तक अपनी ज़िंदगी में अट्ठाईस साल में उसके लिए तीन चार देखा होगा आज तक मूवी। तो मैं ज़्यादा इन समय, मुझे पहले शुरू में टाइम नहीं था और या फिर हो नहीं पाता था, अब मेरे पास इतना सिस्टम, मुझे टाइम नहीं मिलता है, तो ये सारी चीज़ें मैंने सोच के रखा। हाँ, बाद में जब वहाँ पे जाके मैच हुआ कि हाँ ऐसा पीवीआर नाम से भी कुछ होता है और उनका हमारा क्लास भी सेम आ रहा फोर्टी वन में, तो फिर ये उन्होंने ऑब्जेक्शन आया गवर्नमेंट की तरफ से। अब मैं ऑब्जेक्शन में प्रूफ दिखाऊंगा कि मैंने क्यों रखा और मेरा प्रूफ क्या है, मैं उसको पिछले पाँच छः साल से यूज करता हूँ, अभी तक मेरे पास कोई नहीं आया कि आपने मेरा क्यों यूज किया, ठीक है।
हम्म।
ये ओनली गवर्नमेंट के ऑफिसर की तरफ से ऑब्जेक्शन है। तो मुझे सौ परसेंट, एक सौ दस परसेंट उम्मीद है कि हो जाएगा, क्योंकि एक चीज़ और, मिलते जुलते बहुत से नाम आप देखेंगे, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम, सरकारी एग्जाम डॉट कॉम, इस तरीके से बहुत सारे ब्रांड एग्जिट करते हैं, होते रजिस्टर हो जाते हैं सब। बस आपका बिल्कुल आ, सोच अलग होनी चाहिए, मतलब ये नहीं कि आपने किसी को देखा कॉपी कर दिया, हाँ भाई फलाने हैं हम भी कर दें।
जनरल मतलब मेरा ऐसा मानना है, मेरा ऐसा मानना क्या है, गवर्नमेंट का ऐसा मानना है कि अगर नाम भी सेम है और कैटेगरी और वर्टिकल डिफरेंट है तो आप नाम भी उसमें भी रख सकते हैं।
हाँ, कुछ चीजें अलग हो। जी जी
बट यूजली क्या है, उन्होंने भी एजुकेशन एंटरटेनमेंट में रखा हुआ है, सर का भी एजुकेशनल वाला जो है, इस वजह से।
हाँ।
अब एक छोटा सवाल है सर आपसे, अगर ये सब बातें आपको पता होती है कि यार ये सब प्रॉब्लम आगे चल के आ सकती है जिसमें आपको हेयरिंग और इसमें जाना पड़ेगा, तो क्या शुरुआत में आप इसी नाम को रखते हैं या थोड़ा और वेरिएशन चेंज करते हैं?
हम्म, हम्म। सर पहली बात तो मुझे पता नहीं था, दूसरी बात मुझे इतना भी पता सही गलत के बारे में तो था ही कि मेरा एक लॉजिक है रखने का, मैंने किसी को कॉपी तो किया नहीं है, भारत सरकार के डॉक्यूमेंट में मेरा नाम है माँ बाप का, मेरा भी है, तो मेरा एक लॉजिक था।
हम्म। हम्म।
दूसरा, अगर मैं भी इंटरटेनमेंट वाला काम करता तो मैं ना रखता, क्योंकि भाई उनकी भी सेम कैटेगरी है, नाम भले, लेकिन वो मुझसे सौ साल पहले रजिस्टर्ड है, तो मैं ना करता। लेकिन मैंने ये सोचा कि देखो वो एक प्रकार कहना नहीं चाहिए, वो मान लो लोगों को बिगाड़ रहे हैं तो लोगों को बना रहे हैं, बिगाड़ने को तो नहीं कहेंगे, फिर भी इंटरटेनमेंट ट्रेंड में जो मूवीज वगैरह बच्चे बहुत से बर्बाद भी होते हैं, लेकिन मैं उनको पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो मेरा उद्देश्य अलग है, उनका अलग है।
नो नहीं। तो एक एक जेनरिक सवाल है कि अगर आपको ये सारा प्रोसेस मालूम होता तो क्या शुरू से आप यही फिर नाम रखते जिद में या फिर चेंज भी करना चाहते?
हाँ, इसमें थोड़ा सा रिस्क था, अगर स्टार्टिंग मुझे सब कुछ पता होता इतना खर्चा करना पड़ेगा, क्योंकि खर्चा काफी लगा, ठीक है।
तो चेंज करते। हम्म।
लेकिन मैं अभी न छोड़ा हूँ ना हारा हूँ, मैं पूरा अभी ये केस हेयरिंग में गया है, ठीक है। <laughs> तो ये चलेगा और मुझे उम्मीद है कि ये सक्सेस भी होगा।
हाँ।
तो शुरू से पता होता तो रखता तो मैं नाम के आगे पीछे ही, बट थोड़ा चेंज कर सकता था, बट अभी तो मैं नहीं करने वाला हूँ।
तो आप जो है जब भी कभी आप अपना नेम चूज़ करें तो तीन चीज समझ आ गई। सबसे पहले नाम डिसाइड करें, दूसरा डोमेन चेक कर लें, तीसरा ट्रेडमार्क ज़रूर कराएँ और नाम कैसे यूनिक रखें।
हाँ, नाम नाम में जो है जी सर, थोड़ा मैं और आपको सॉरी उसके लिए मैं वो कहना चाहूँगा कि नाम में जैसे अगर आपका यूनिक है, जैसे मान लीजिए किसी को देखा भाई फलाने बड़ा फेमस है उनका रख लेता हूँ, तो वो आपका कभी भी वो ओपन ऊपर जाएगा नहीं टॉप पे, क्योंकि जो ऑलरेडी पहले से है उम्मीद है कि वही अक्सर ऊपर रहेगा।
तो यूजुअली आप जी जी नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं है। हम्म। हम्म।
तो मैंने जो नाम रखा, यूट्यूब पर कोई चैनल अभी भी नहीं आज की डेट में पाँच छः साल बाद भी अगर कोई है तो हमारे बच्चे ही हैं जो हमारा वीडियो डाले हैं, ठीक है। <laughs> तो इस तरीके का नाम नहीं है। तो दूसरी बात, अगर मेरे सब्सक्राइबर दस भी थे, कोई सर्च करता था तो मेरा सबसे पहले आता था, क्योंकि मैं ये ऑलरेडी सर से सीख चुका था कि यूनिक नाम रखना चाहिए कि जो ऑलरेडी झालमेल ना हो जिसमें, ठीक है। तो मैंने जो नाम बनाया बिल्कुल यूनिक है, और उसका एक रीजन भी होना चाहिए कि मतलब कुछ तो मतलब उसका होना चाहिए ना कि आपने क्यों रखा। कल को कोई पूछे क्यों रखा आपने ऐसे बना दिया एबीसीडी, तो फिर ये थोड़ा सा मुझे नहीं लगता सही।
हाँ। ये बातें 2018 में भी मैंने बनाई है वीडियोस, नाम रखते वक्त किन बातों का ध्यान रखें, 19 में भी बनाई है, 20 में भी बनाई है, 21 में भी बनाई है, 22 में भी, 23 में भी, <laughs> और फिर मैं 24 में अब इनके साथ बना रहा हूँ।
जी। जी। चौबीस में। हम्म।
पांच साल बाद फिर कोई गलती करेगा और ये बोलेगा।
हाँ।
तो प्लीज हमेशा ध्यान रखें, यूनिक नाम के लिए यूट्यूब नेम जनरेटर, यूट्यूब पे बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएगी जहां आप अपना थॉट्स डालें, नेम आपको आइडिया वन वर्ड टू वर्ड्स में आ जाएगा। मैक्सिमम एक से दो वर्ड में रखें, ज्यादा बेटर रहता है यूनिक। दूसरा डोमेन चेक कर ले है कि नहीं है। तीसरा रजिस्ट्रेशन करवा लें और ईजी वे में जब रजिस्टर्ड हो जाए तो आपके नाम की सिक्योरिटी हो गई। बहुत सारे Youtube Channel को अपनी वीडियो डिलीट करनी पड़ी है क्योंकि लोगो होता है उस वीडियोस में, नाम चेंज करने पड़े हैं।
जी।
कई ऐसे घनश्याम टेक वगैरह के साथ बहुत कुछ हुआ है यूट्यूब पे जो ऑप्शन ट्रेडिंग सिखाते हैं। आप ऐसी मिस्टेक सावधानी पहले से बरत ले भैया, आगे चल के टेंशन लेने की जरूरत क्या है।
जी सर, एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगा, जैसे मेरा कंटेंट जिससे रिलेटेड है, जैसे मैथ्स है, तो पहले मैंने इसमें नाम रखा था एक चैनल और मैथ्स आसान है, तो मैंने देखा उस कैटेगरी में जो है और भी टीचर ऑलरेडी थे, उनके चैनल बड़े थे, तो मैंने नाम तो रखा था, मेरे बहुत से वीडियोज में है भी, चल भी रहा था अच्छा।
हम्म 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 हम्म।
फिर जब मैंने ये नाम रखा तो मैंने सोचा कि मैं अपनी एक सीरीज बनाता हूँ चैनल का, जैसे P V R study two point zero, three point zero, four point zero, मेरे चैनल के नाम अलग अलग कैटेगरी अलग अलग दिशा में न जाए।
तो मैंने ये कर दिया। बाकी ऑलरेडी मेरा अभी एक चैनल और भी है जो मेरे नाम से भी है, राजकुमार यादव सर मैथ्स। एक मेरा है बी मेक यूट्यूबर, सर को ही देख के कॉपी किया था।
ये देख लो।
<laughs> सर ने सर ने क्रिएटर रखा था, तो मैंने सोचा सर कभी क्लेम ना करें तो मैं थोड़ा यूट्यूबर रख देता हूँ।
चलो। यार इनके साथ बड़ा मज़ा आ रहा है मेरे को।
तो तो मैं सर से ही सीख करके जो सर बताते थे मैं अपने भाषा में उसको बताता था।
मैं सच में आज पहली बार मिल रहा हूँ। ये
हाँ, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, कोई कितना अच्छा कुछ भी बताया, मैं अपने भाषा में बताऊंगा तो मैं लोगों को रोकने की क्षमता रखता हूँ, भले कुछ ना मिले लेकिन वो देखेगा पूरा। तो इस तरीके से मैंने जो चैनल बनाया आ, उसमें मैंने पहले यही बनाया था, थोड़ा सा गलत भी हो सकता है कि दूसरे के फ़ोन पे से पैसा अपने में कैसे भेज लें <laughs> ऐसे तरीके का टेक्निकल वाला, तो उसके व्यूज काफी गए।
वीडियो। चलिए सर thank you so much. मतलब इनसे मैं आज एट द एंड में यही कंक्लूजन करना चाहूँगा, पहली बार मिला हूँ, ये मुझे 19 में मिले थे तो उस टाइम मैं हाँ इनको नहीं पहचाना, क्योंकि उस टाइम क्या है, मैं भी उस टाइम क्या है, मैं बिज़ी था उस उस जॉनरा में, एजुकॉन में।
हाँ, इतनी लंबी बात तो पहली बार ही हुई है। हाँ, अब सर उस समय बहुत मुझसे तो काफी गुना आगे थे, मैं कुछ भी नहीं था तो
नहीं नहीं, अब आप भी बहुत अच्छा कर रहे हैं, इतना आगे बढ़ गए हैं और आज मिलके बड़ा अच्छा लगा।
हम्म।
व्यक्तित्व तो बड़ा अच्छा है, जिंदा दिली इंसान है, खुल के बात करते हैं। तो मैंने कहा क्यों ना इस मुद्दे पे बात की जाए, आप लोगों को एक बार और जागरूक करा दी जाए।
जी सर,
प्लीज इस वीडियो को देखिए, आज भी देखिए और उन सभी को भेजिए जो नाम चुनने में और इन सब में मिस्टेक कर जाते हैं और आगे फिर दिक्कतें आती हैं। Thank you so much everyone, thank you so much जी, आपने बड़ा डिटेल में बात करी।
thank you sir. जी थैंक यू सर, आपने मौका दिया इतना बड़ा प्लेटफॉर्म पे, तो आपको भी धन्यवाद। और आप हमारे गुरु हैं, ऐसे सिखाते रहें।
नहीं नहीं, thank you,
और हाँ, जिनको भी यूट्यूब में कुछ बेहतर करना है सर को फॉलो करें,
all the best. हाँ सब्सक्राइब कर लें, वन मिलियन जल्दी होने वाला हमारा भी।
हाँ सब्सक्राइब कर लें, बस यही सारी चीज़ें हैं और ठीक है।
Thank you.